दोस्तों ecommercebusinesscourse में आज हम जानेंगे ecommerce business models कितने प्रकार के होते हैं। और जब कभी भी कोई ecommercebusiness शुरू करता है तो इसका मतलब ये नहीं होता कि वो डायरेक्ट कस्टमर्स को ही अपना माल बेचेगा। इसमें भी अलग-अलग तरीके के बिजनेस मॉडल्स होते हैं, तो वो भी आपके लिए जानना ज़रूरी है, ताकि अगर आप नए हो और आप प्लान कर रहे हो कि मेरे को ecommercebusiness शुरू करना है, तो हो सकता है इसमें से कोई और मॉडल आपको ज़्यादा पसंद आ जाए और आप उसकी तरफ ज़्यादा अट्रैक्ट हो जाओ, फोकस हो जाओ और वो आपको ज़्यादा मनी मेकिंग लगे। तो इसलिए इस वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा, because ecommercebusiness का ये 360 डिग्री मास्टरी कोर्स हम जो लेकर आ चुके हैं, इसके अंदर हम आपको स्क्रैच से Strategy तक, इंप्लीमेंटेशन तक एक एक चीज सिखा रहे हैं, ताकि हम आपको जीरो टू हीरो बना सकें, वो भी इस totally free of cost e commerce course है। सिर्फ आपको एक फीस देनी पड़ेगी और वो फीस आपको देनी पड़ेगी चैनल को सब्सक्राइब करने की। चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, वही हमारे लिए आपका प्यार है, वही आपकी फीस है। तो सब्सक्राइब कीजिए ताकि इस कोर्स की एक भी वीडियो आपसे मिस ना हो और ऐसे अमेजिंग कोर्सेज हम आपके लिए लाते रहेंगे। आइए दोस्तों, आज हम जानते हैं अलग-अलग ecommerce business models के बारे में। तो सबसे पहले हमने जो लिखा हुआ है वो है बी टू सी। दोस्तों बी टू सी का मतलब है बिजनेस टू कस्टमर्स, ठीक है, या कंज्यूमर्स। तो दोस्तों यहाँ पर हम जब बी टू सी की बात करते हैं तो यहाँ पर कुछ एग्जाम्पल्स हैं, जैसे कि आप यहाँ पर, अ, एक एग्जाम्पल ले सकते हैं अमेजॉन का, फ्लिपकार्ट का, ठीक है, और ऐसे और भी मा-, मास्टर प्लेसेस हैं, म-, मा-, सॉरी, मा-, मार्केट प्लेसेस हैं जहाँ पर हम, अ, बिजनेस टू कस्टमर, अ, डील करते हैं। जैसे कि अमेजॉन के ऊपर एक, अ, सेलर है ए बी सी एंटरप्राइजेस के नाम से। अब उसने अपने प्रोडक्ट्स लिस्ट कर रखे हैं, तो वो वहाँ पर क्या है, एक बिजनेस है। ऐसे हजारों बिजनेसेस अमेजॉन, फ्लिपकार्ट जैसी मार्केट प्लेसेस के ऊपर हैं। अब उनके जो प्रोडक्ट्स उन पोर्टल्स के ऊपर डले हुए हैं, अब वहाँ पर कस्टमर डायरेक्ट आता है या कंज्यूमर डायरेक्ट आता है और उसको आके खरीद लेता है। तो मार्केट प्लेस पे अगर आपको बिजनेस करना है तो आपके पास अपना कोई प्रोडक्ट होना चाहिए, या आपने किसी से प्रोडक्ट आउटसोर्स कर रहा है वो आपके पास होना चाहिए, और जाके मार्केट प्लेस पे रजिस्टर करके आप उसको सेल कर सकते हो। अब दोस्तों एम-, अगर आप लोगों को इसके अंदर भी जैसे हेल्प चाहिए कि आप अमेजोन पे किस तरीके से अकाउंट बना सकते हो, प्रोडक्ट बेच सकते हो, फ्लिपकार्ट पे कैसे कर सकते हो, तो हमारे चैनल के अंदर आप देख सकते हो कि अमेजोन, फ्लिपकार्ट के हमारे यहाँ पर पूरे प्लेलिस्ट हैं, कोर्सेज हैं, वहाँ से आप फ्री ऑफ कॉस्ट सीख सकते हो। और आप यूट्यूब पे नॉर्मली सर्च करोगे Amazon course by marketing fundas तो आ जाएगा Amazon course by marketing fundas या marketing fundas अमेजोन कोर्स, आपके सामने पूरे का पूरा प्लेलिस्ट आ जाएगा, वीडियो आ जाएगी, तो उससे आप फ्री ऑफ कॉस्ट सीख सकते हो। अब दोस्तों सेकंड जो ऑप्शन आता है वो आता है b2b business टू बिजनेस। अब दोस्तों इसके अंदर क्या आता है, इसके अंदर कुछ कंपनीज आती हैं जैसे कि इंडिया मार्ट, ट्रेड इंडिया, ठीक है। अब ये जो कंपनीज हैं और भी हैं, अलीबाबा है, ठीक है, और क्या कहते हैं, इसके अंदर है क्या, अब एक मैन्युफैक्चरर है, इंडिया मार्ट का एग्जांपल ले लेते हैं, बहुत इजी है, सबको पता है इंडिया के अंदर। अब इंडिया मार्ट पे क्या होता है, मैन्युफैक्चरर्स होते हैं या बड़े-बड़े होलसेलर्स होते हैं जो बल्क में डील करते हैं, जिनके पास अच्छी क्वांटिटी, अलग-अलग वैरायटी और अच्छे-अच्छे रेट्स मिल जाते हैं। तो उसके लिए अगर मान लो आपको कोई ऑनलाइन बिजनेस शुरू करना है या आपको कोई ऑफलाइन बिजनेस शुरू करना है, उसके लिए आपको प्रोडक्ट चाहिए तो आप किसी मैन्युफैक्चरर को ढूंढोगे या होलसेलर को ढूंढोगे, वहां से प्रोडक्ट लाओगे और कंज्यूमर्स को बेचोगे। तो यहाँ पर क्या हुआ, दो बिजनेसेस के बीच में डील हो रहा है, या तो मैन्युफैक्चर होलसेलर के बीच में डीलिंग हो रही है या होलसेलर रिटेलर के बीच में डीलिंग हो रही है, ठीक है। यहाँ पर एंड कंज्यूमर या कस्टमर नहीं है। तो इस तरीके के बिजनेस को बी टू बी बोला जाता है, बिजनेस टू बिजनेस। इस तरीके के पोर्टल्स जो हैं like India Mart, Trade India या और भी हैं मार्केट के अंदर, तो उन पे बी टू बी बिजनेस किया जा सकता है। तो अगर आप एक मैन्युफैक्चरर हैं या होलसेलर हैं तो वो आपके लिए एक बढ़िया अपॉर्चुनिटी है। अब दोस्तों जो हमारा थर्ड है वो है सी टू सी, मतलब कस्टमर टू कस्टमर। अब इसके अगर हम एग्जाम्पल्स की बात करें तो कंपनीज जैसे कि ईबे हो गई, ठीक है, ओ एल एक्स हो गई, तो इस तरीके के जो प्लेटफॉर्म्स हैं वो कस्टमर टू कस्टमर में डील करते हैं। फॉर एन एग्जाम्पल मेरे पास ये एक पेन है जो कि पाँच हज़ार रुपये का है, ठीक है, ये मैंने बाय करा अच्छी कंडीशन में, अब ये मैंने डाल दिया ईबे पे या ओ एल एक्स के ऊपर। अब एक सामने कस्टमर है जिसको इस पेन की ज़रूरत है, बट मैं इसको पाँच हज़ार का लिया था, अब मैं तीन हज़ार रुपये का सेल वहाँ पर मैंने लगा दी, सामने वाले को ज़रूरत है उसको पाँच हज़ार की जगह उसका बजट ढाई एक हज़ार रुपये, तो मेरी उसकी डील हो गई, उसने ढाई हज़ार रुपये का मेरे से खरीद लिया, तीन हज़ार रुपये वट एवर खरीद लिया। तो यहाँ पर दो कंज्यूमर्स आपस में ही डील कर रहे हैं, माल बेच और खरीद रहे हैं, तो इसको सी टू सी बोला जाता है। अब दोस्तों एक और हम थोड़े स्मार्ट बिजनेस आइडिया के बारे में बात कर लेते हैं, जो है सी टू बी, मतलब कस्टमर टू बिजनेस, ठीक है। अब इसके अंदर कुछ फेमस प्लेटफॉर्म्स हैं जिनका आपने नाम सुना होगा, जैसे कि अपवर्क हो गया, फ्रीलांसर हो गया, इट्सी हो गया, अगर आपने नाम सुना होगा। अब यहाँ पर क्या होता है कि जो कस्टमर है, फॉर एन एग्जाम्पल मान लीजिए कोई फ्रीलांसर जो ग्राफिक डिजाइनिंग बहुत अच्छी करता है, वीडियो एडिटिंग बहुत अच्छी करता है, वेबसाइट बहुत अच्छी बनाता है या फेसबुक एड्स बहुत अच्छे चलाता है, ठीक है, या इट्सी के ऊपर मान लीजिए कोई हैंडीक्राफ्ट का किसी का कोई उसने अपना आ, कोई प्रोडक्ट बनाया हैंडीक्राफ्ट से, हाथों से, किसी ने बहुत ही अच्छी पेंटिंग बनाई, तो वहाँ पर कस्टमर ने जाके वो प्रोडक्ट डाल दिया।
अब फ्री अब वहाँ पर क्या होगा, कुछ बिजनेसेस, अब मान लो वहाँ पर एक होटल का मैनेजर आया, उसको तस्वीर बहुत पसंद आई और उसने वो बिजनेस ने उस कस्टमर से वो तस्वीर अपने होटल के लिए खरीद ली। या फिर फ्रीलांसर या अपवर्क डॉट कॉम पे क्या होता है, फ्रीलांसर का पोर्टफोलियो देख के और वहाँ पर ग्राफिक डिज़ाइनर का काम देख के उनने उससे हायर कर लिया और उससे फॉर एन एग्जांपल बीस हज़ार रुपये दिए और एक ग्राफिक बनवा लिया। तो इस तरीके से वहाँ पर कस्टमर्स टू बिजनेस हो रहा है, ठीक है। तो ये प्लेटफॉर्म अपवर्क, फ्रीलांसर, इट्सी जैसे प्लेटफॉर्म से अलग-अलग लोगों के लिए, आर्टिस्ट के लिए या स्किल्ड बेस्ड लोगों के लिए, और आज की डेट में बहुत ही ज़्यादा ट्रेंड में है, ठीक है। लोग बहुत पैसा बना रहे हैं इससे। अब हम बात करते हैं डी टू सी। अब डी टू सी क्या है, ठीक है, डायरेक्ट टू कस्टमर्स या कंज्यूमर्स। अब मान लीजिए मैं हितेश गुप्ता, मेरा एक वेबसाइट है जिसके ऊपर आ, मतलब मेरे पास एक प्रोडक्ट्स हैं, आ, आप क्या कह सकते हैं, टी शर्ट्स मान लीजिए, चलो ठीक है, मेरे पास वैरायटी ऑफ टी शर्ट्स हैं। अब दो तरीके हैं, एक तो पहला वाला जब मैं अमेजोन के ऊपर जाके फ्लिपकार्ट जैसे प्लेटफॉर्म्स पे जाके अपनी टी शर्ट डालूंगा, बेच दूंगा। अब सेकंड है मैं अपनी खुद की वेबसाइट बनाऊंगा, ये वाला डी टू सी, मैंने अपनी खुद की वेबसाइट बनाई, उसको प्रमोट प्रमोट करा ऑर्गेनिक प्रमोशंस के थ्रू, पेड प्रमोशंस के थ्रू, और डायरेक्ट कस्टमर को अपनी साइट पे लाया और मैंने बेच दिया। ये हो गया direct to customer D to C, जो बहुत ही ज़्यादा ट्रेंड में है। और डी टू सी की सर्विसेज भी हम मल्टीपल क्लाइंट्स को मल्टीपल कंट्रीज के अंदर देते हैं। हम बहुत सारे बिजनेसेस को ई कॉमर्स की सर्विसेज देते हैं और उनके लिए हम सेल लेकर आते हैं, आर ओ आई लेकर आते हैं। तो दोस्तों ये भी बहुत ज़्यादा ट्रेंड में है आज की डेट में। आप क्योंकि हर बिजनेस चाहता है कि मैं दूसरों की के संग, भले अमेजोन के संग कर रहा हूँ या किसी और के संग कर रहा हूँ, ऑफलाइन कर रहा हूँ, कैसे भी कर रहा हूँ, बट यार मैं डी टू सी भी करूँ, साथ के साथ अपने ब्रांड को भी डायरेक्ट कस्टमर्स तक लेकर आऊँ, अपनी वेबसाइट से भी माल बेचना शुरू करूँ, इसलिए बहुत ज़्यादा पॉपुलर हो रहा है। अब दोस्तों last but not the least B to G, मतलब बिजनेस टू गवर्नमेंट, ठीक है, बिजनेस टू गवर्नमेंट। अब दोस्तों बहुत सारे ऐसे पोर्टल्स हैं जहां पर अलग-अलग बिजनेसेस अपने बिजनेसेस के बारे में बताते हैं, ठीक है, उनको अपने आप को रजिस्टर करते हैं और गवर्नमेंट और एनजीओज वहां पर उनके संग डील करती हैं। वो बिजनेसेस सिर्फ गवर्नमेंट या नॉन प्रॉफिटेबल ऑर्गेनाइजेशंस के संग ही काम करते हैं, ऐसे भी बहुत सारी कंपनीज होती हैं, तो उसको बिजनेस टू गवर्नमेंट बोला जाता है। और एक दो इसी तरीके के गवर्नमेंट या बिजनेस से रिलेटेड और भी बिजनेस मॉडल्स होते हैं, बट उनकी हम ज़्यादा बात नहीं करेंगे क्योंकि ई कॉमर्स और जो आज की डेट में आपको इनकम मेकिंग करनी है, पैसा बनाना है, जो सीखना है, वो मेजरली ऊपर के तीन चार पाँच से ही आता है। तो उम्मीद करता हूं कि अलग-अलग ई कॉमर्स के बिजनेस मॉडल्स आपको समझ में आ गए होंगे। अब आप भी इस कोर्स को अच्छे से सीखोगे, एक भी वीडियो इसकी मिस मत करना, अच्छे से सब्सक्राइब कर लो चैनल को, बेल आइकन दबा दो। और दोस्तों आप चाहो तो हमारे लाइव कोर्सेज भी ज्वाइन कर सकते हो, नंबर दिया हुआ है, आप हमें कॉल WhatsApp कर सकते हो, लाइव हर चीज़ हमारे संग सीख सकते हो, सर्टिफिकेशंस पा सकते हो। Thank you.